हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी नेक्स्ट वीडियो में। इस हिंदी डिक्टेशन को हम तीन गिनने पर शुरू करेंगे। इससे पहले आप तैयार हो जाओ, पेन पेंसिल जो भी आप यूज करते हो। तो स्टार्ट करते हैं। एक, दो, तीन, स्टार्ट। अध्यक्ष जी, मैं भारतीय व्यावसायिक समुदाय से अनुरोध करता हूँ कि वे देश की अर्थव्यवस्था के विकास के हित में विदेश व्यापार में वृद्धि में अधिकाधिक योगदान करें। सरकार अपनी नीतियों के जरिए आर्थिक क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा दे रही है। भारतीय उद्योगपतियों को इसका लाभ उठाकर आर्थिक प्रगति की प्रक्रिया को बल देना चाहिए। विभिन्न देशों के साथ सहयोग बढ़ाने से नई तकनीक के आयात तथा पूंजी की उपलब्धि के अवसर बढ़ गए हैं। इससे भारतीय माल के लिए नए हाट मिल सकते हैं, किंतु इन सुविधाओं का देश को तभी लाभ मिलेगा जब हमारे उद्योगपति तथा व्यावसायिक अपनी क्षमता व कुशलता का उपयोग करके विकास कार्य में हिस्सा ले। जैसे जैसे देश की अर्थव्यवस्था का विकास होगा, विदेशों में काम करने के लिए हमें अधिक से अधिक अवसर मिलेंगे और आधुनिक तकनीक के आयात की मांग भी बढ़ेगी, किंतु आयात की ज़रूरतों को निर्यात में पर्याप्त वृद्धि के जरिए ही पूरा किया जा सकेगा। सरकार को अपनी ओर से इसके लिए हर संभव प्रयास करने में पूरा सहयोग देना चाहिए। विदेशों में संयुक्त उद्यमों की स्थापना तथा उनके सही तौर से संचालन में भारतीय वाणिज्य व उद्योग महासंघ जैसे संगठन बहुत मदद दे सकते हैं। विदेशी वाणिज्यिक संगठनों से संपर्क तथा सहयोग बढ़ाने की भी ज़रूरत है। साथ ही भारतीय माल को विश्व बाजार में प्रतियोगी बनाने के लिए उपाय किए जाने चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भारत का हिस्सा बढ़ाने के लिए सरकार तथा व्यवसायियों के बीच सहयोग बढ़ाना आवश्यक है। अगले दस वर्षों में वार्षिक पाँच प्रतिशत की दर से आर्थिक प्रगति के लक्ष्य को पूरा करने के लिए भारत के निर्यात में वार्षिक नौ पॉइंट बारह प्रतिशत की वृद्धि होगी। आर्थिक विकास में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का महत्व दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है।